Hello student, welcome to my YouTube channel. Students, आज हम डिस्कस करने वाले हैं recombinant dna technology को। चलिए स्टार्ट करते हैं rdna technology को। स्टूडेंट्स, rdna technology के अंदर हम क्या करते हैं, rdna technology के अंदर हम एक डिज़ायर्ड डीएनए लेते हैं। ये हमारा एक डिज़ायर्ड डीएनए है जिसे हम फॉरेन, अ, जीन भी बोलते हैं या हम एलियन डीएनए भी बोलते हैं या फॉरेन डीएनए भी बोलते हैं। स्टूडेंट्स, ये जो हमने एक डिज़ायर्ड जीन लिया है इसको हम क्या करेंगे, अ, इसको हम ज्वाइन करेंगे एक प्लाज्मिड के साथ। स्टूडेंट्स, हमने जो प्लाज्मिड लिया है वो हमने E coli, E coli bacteria का प्लाज्मिड लिया है। स्टूडेंट्स, ई कोलाई बैक्टीरिया का जो प्लाज्मिड होता है, अ, ई कोलाई बैक्टीरिया के अंदर एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए होता है जिसे हम क्या बोलते हैं, प्लाज्मिड बोलते हैं। स्टूडेंट्स, ये प्लाज्मिड जो है वो वेक्टर की तरह काम करेगा। स्टूडेंट्स, वेक्टर का काम होता है किसी भी चीज़ को पहुंचाना। तो ये वेक्टर जो है हमारे डिज़ायर्ड डीएनए को जो है ई कोलाई की सेल के अंदर ट्रांसफ़र करने में हेल्प करेगा। स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम क्या करते हैं, जो ये प्लाज्मिड है इसको हमने लिया और इसको हमने एक रिस्ट्रिक्शन एंजाइम की हेल्प से इसको कट किया और सेम हम रिस्ट्रिक्शन एंजाइम की हेल्प से अपने डीएनए को भी कट करेंगे। स्टूडेंट्स, कट करने के बाद हम इन दोनों को, इस वेक्टर को और इस फॉरेन डीएनए या जीन को एक साथ जो है डीएनए लाइगेज एंजाइम की हेल्प से जॉइन करा देंगे। अब ये जॉइन कराने के बाद ये जो डीएनए बनेगा, अब हम इसे बोलेंगे recombinant dna. ये हमारा बन गया recombinant dna. स्टूडेंट्स, ये recombinant dna ही, अ, ट्रांसफ़र करेंगे हम ई कोलाई सेल के अंदर। ई कोलाई सेल के अंदर हम अपना recombinant dna ट्रांसफ़र करते हैं। स्टूडेंट्स, ये जो rdna है, ये जो हमारा rdna है जिसके अंदर हमारा ये वेक्टर है, प्लाज्मिड का पार्ट है और ये हमारा फॉरेन डीएनए है, हमने इसको लिया और हमने इसको ई कोलाई सेल के अंदर क्या करा, ट्रांसफ़र कर दिया। ये जो ई कोलाई हमारी होस्ट सेल है, हमने इसके अंदर इसे ट्रांसफ़र कर दिया। स्टूडेंट, जैसे हमने ई कोलाई सेल के अंदर हम इसे ट्रांसफ़र करेंगे वैसे ही हम अब हमारा ई कोलाई सेल जो है वो कहलाएगा जीएमओ, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म। अब इस ई कोलाई के अंदर हमारे डिज़ायर्ड जीन जो हैं वो ट्रांसफ़र हो गए हैं। अब हम इन डिज़ायर्ड, अब हम इस ई कोलाई बैक्टीरिया के अंदर जो हमारा rdna है इसको हम क्या करेंगे, इसकी कॉपी बनवाएंगे, इसका नंबर इंक्रीज़ कराएंगे। स्टूडेंट्स, इसका नंबर जो है, अ, उसको जो है इंक्रीज़ कराएंगे इस ई कोलाई सेल के अंदर। ये ई कोलाई सेल है, इसके अंदर जो हमने स्टूडेंट ये डिज़ायर्ड जीन डाले हैं, ये हमने इंसुलिन बनाने वाले जीन डाले हैं। ये जीन क्या करेंगे, इस ई कोलाई के अंदर अपने आप को एक्सप्रेस करेंगे और प्रोटीन बनाएंगे। वो प्रोटीन एक हार्मोन होगी, जो हार्मोन जो है डायबिटीज़ के पेशेंट में दिया जाता है, इंसुलिन हार्मोन। तो हमने इंसुलिन हार्मोन एक सेल से बाहर बनवा लिया, ठीक है स्टूडेंट्स। तो हमने इस ई कोलाई के अंदर अपना डिज़ायर्ड, अ, rdna डाला और हमने अपना डिज़ायर्ड प्रोडक्ट बनवा लिया, अपना डिज़ायर्ड इंसुलिन बनवा लिया। और हमने क्या करा, उस ई कोलाई सेल के अंदर इंसुलिन का जो है वो कॉपी नंबर, जो हमारा आरडीएनए उसका कॉपी नंबर हमने इंक्रीज़ कराया। फिर ये आरडीएनए जो है इंसुलिन के अंदर अपने, ये आरडीएनए जो है वो बैक्टीरिया के अंदर अपने आप को एक्सप्रेस करेगा। एक्सप्रेस करेगा तो डीएनए से क्या बनता है स्टूडेंट्स, आरएनए बनता है। आरएनए से बनता है प्रोटीन। ट्रांसलेशन की प्रोसेस होती है और आरएनए से, मैसेंजर आरएनए से बनता है प्रोटीन। वो प्रोटीन हमारा इंसुलिन होगा। ये इंसुलिन जो है आ, हमारा प्रोडक्ट बन गया। अब हम इंसुलिन को क्या करेंगे, उस बैक्टीरिया की जो सेल है, ई कोलाई बैक्टीरिया की जो सेल है, वहाँ से अलग करेंगे। वहाँ से अलग करने के लिए हमें कुछ प्रोसेस करनी होगी। हम उन प्रोसेस को बोलते हैं down stream process. Down streaming process के अंदर हम प्रोडक्ट का सेपरेशन करते हैं, प्रोडक्ट को प्योरीफाई करते हैं एंड प्रोडक्ट के अंदर हम प्रिजर्वेटिव्स मिलाते हैं। तो ये सारे जो स्टेप्स हैं ये डाउन स्ट्रीमिंग प्रोसेस के अंदर आ गए। तो ये बहुत, ये जो सारा हमने करा ये rdna technology है। हम rdna technology की हेल्प से डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स बनवाते हैं। स्टूडेंट्स, rdna की टेक्नोलॉजी के अंदर हमने क्या-क्या करा, हम जल्दी से एक बार देख लेते हैं हमने क्या-क्या करा। हमने ई कोलाई सेल ली, ई कोलाई सेल ली और ई कोलाई सेल ली और हमारा डिजायर्ड डीएनए लिया और उन दोनों को क्या करा, रेस्ट्रिक्शन एंजाइम की हेल्प से कट किया और दोनों को क्या कर दिया, ज्वाइन करा दिया डीएनए लाइगेज एंजाइम की हेल्प से। ज्वाइन कराने के बाद ये हमारा क्या बन गया, आरडीएनए बन गया। आरडीएनए बनने के बाद हमने इस आरडीएनए को क्या करा, ट्रांसफ़र कराया किसके अंदर, एक ई कोलाई सेल के अंदर। अब ई कोलाई सेल क्या हो गया, हमारा जीएमओ हो गया, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म हो गया। अब हमने इस जीएमओ का क्या करा, इस जो हमारा जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म है, हमने इसके अंदर क्या करा, जो आरडीएनए हमने इसकी बहुत सारी कॉपी बनवाई एंड बहुत सारा, क्योंकि एक ई कोलाई के अंदर छोटा सा आरडीएनए कितना प्रोडक्ट बनवा पाएगा, बहुत कम, ना के बराबर बिल्कुल। बट जब हम उसका कॉपी नंबर ज़्यादा होगा तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा अपना प्रोडक्ट मिलेगा और हमें जो है इंसुलिन। फिर हमने क्या करा, फिर इस आरडीएनए की कॉपी बनाने के बाद ये आरडीएनए अपने आप को एक्सप्रेस करेगा और क्या बनेगा, हमारा डिज़ायर्ड प्रोडक्ट हमें बना देगा, हमारा डिज़ायर्ड हमारा इंसुलिन हमें बना देगा। इंसुलिन डायबिटीज़ वाले पेशेंट को दिया जाता है। ठीक है स्टूडेंट्स, आई होप आपको वीडियो पसंद आई हो। वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को शेयर करें। Thank you so much.